मुझे संतरे चाहिए मामी।
रिंकू। मैं लाती हूँ हाँ।
तो दोस्तों, आज हम जानेंगे cine prime web series Mami number one के बारे में। इस वेब सीरीज के स्टार्टिंग में दिखाया गया है कि निशा अपने पति के साथ एक बड़े से रो हाउस में रहती है। निशा का कोई बच्चा नहीं हुआ रहता है। एक दिन अचानक निशा के घर उसके पति का जीजा और बहन, जिसका नाम शिल्पा रहता है, वो लोग आ जाते हैं। उनके साथ उनका बेटा रिंकू भी आता है। रिंकू नया नया जवान हो रहा होता है, इसलिए उसमें बहुत ज्यादा उत्तेजना होती है। वो निशा को देखते ही मदहोश हो जाता है और उसे गंदी नजरों से देखना शुरू कर देता है। निशा उससे पूछती है कि रिंकू बेटा तुम क्या खाओगे, तो रिंकू कहता है संतरे दे दो मामी। सब लोग रिंकू के मुंह को देखते हैं। फिर मामी रिंकू को संतरे देती है और सभी लोग बातचीत करना शुरू कर देते हैं। फिर निशा शिल्पा को किचन में ले जाती है और कहती है और बता शिल्पा क्या चल रहा है तेरा। तो शिल्पा कहते है यार हम लोग सेकेंड हनीमून मनाने शिमला जा रहे हैं। तो निशा कहते वाह क्या बात है, यहाँ हमारा एक बच्चा नहीं हो रहा है और तू तो बड़े मजे ले रही है, अच्छा है जा शिमला और मजे कर। पर शिल्पा कहते हाँ यार, पर ये रिंकू को साथ ले गए तो काहे के मजे लेने मिलेंगे, ये लड़का बार बार बीच में आ जाता है। एक काम करना, तू इसे अपने घर पे रख कुछ दिन के लिए, तब तक हम लोग शिमला जाकर हनीमून मना कर आते हैं। तो निशा मना नहीं कर पाती और रिंकू मामी के पास ही रह जाता है। फिर रिंकू मामी को गंदी नजरों से देखता है और सोचते रहता है कि मामी की कैसे ली जाए। फिर एक दिन मामी किसी काम से बाहर जाती है तो रिंकू मामी के कमरे में जाकर उनके प्राइवेट कपड़ों को हाथ में लेकर सूंघता है और मजे लेता है। फिर एक दिन मामा मामी रात में दोनों सोए हुए होते हैं तो रिंकू उनके कमरे में जाता है और कहता है मुझे डर लग रहा है अकेले सोने में, मुझे आप लोगों के पास में सोने दो प्लीज। और मामा मामी के बीच में ही सो जाता है। फिर रात में धीरे से मामी को इधर उधर छूने लग जाता है, मामी भी गर्म हो जाती है और फिर रिंकू मामी एक दूसरे के साथ मुंह काला कर लेते हैं। फिर दूसरे दिन मामा जब ऑफिस जाता है तब फिर से मामी और रिंकू मुंह काला कर लेते हैं। फिर रिंकू की माँ शिल्पा शिमला से वापस आ जाती है रिंकू को लेने। तब रिंकू बहुत खुश नजर आता है। तो शिल्पा कहती है कि निशा तूने रिंकू को बहुत अच्छे से संभाला है, काफी खुश और मैच्योर दिख रहा है रिंकू। तो रिंकू भी कहता है मामी ने मुझे बहुत अच्छे से ट्रीट किया और बहुत सारा प्यार दिया। तो शिल्पा कहती है तब तो रिंकू को हर छुट्टियों में तेरे पास ही लाना पड़ेगा। और रिंकू मामी को देखकर स्माइल करके निकल जाता है। पर हद तो तब होती है जब मामी प्रेग्नेंट हो जाती है और बच्चे का बाप रिंकू होता है और इसी के साथ वेब सीरीज खत्म हो जाती है। तो दोस्तों कैसी लगी आपको mami No 1 की कहानी? अगर पसंद आई तो इसे लाइक जरूर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए ताकि हम ऐसे ही स्टोरीज आपके लिए एक्सप्लेन करते रहे। धन्यवाद।